नमस्कार, मैं neetu dhaka आप सभी का स्वागत करना चाहूंगी आपके अपने परिवार RANKERS GURUKUL पर। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही important topic, that is nutrients यानी कि पोषक तत्व। एक ऐसा टॉपिक जिसमें सीपीओ 2022 के अंतर्गत बहुत सारे क्वेश्चन यानी कि हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया है। सो, किसी भी एग्जाम की अगर हम बात करते हैं, लगभग एक क्वेश्चन हर एक एग्जाम में यहाँ से फिक्स होता है। सो let just start. शुरुआत करेंगे कहानी की। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पर है, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास ये रहेगी। In which vitamin cobalt is found? So answer होगा आपका vitamin B twelve. Vitamin B twelve की अगर हम बात करते हैं, जिसका साइंटिफिक नेम होता है साइनोकोबालामिन, और इसके नाम के अंतर्गत ही क्या लिखा हुआ है, इसके नाम के अंतर्गत ही छिपा हुआ है कोबाल्ट। तो अगर आपसे कभी भी पूछ ली जाए कि इसके अंदर कौन सी धातु पाई जाती है, तो कोबाल्ट धातु पाई जाती है। Second question, which vitamin is produced in the human body by exposing it to the early morning sun rays? यानी कि मानव शरीर के अंतर्गत अगर हम मनुष्य के शरीर की बात करते हैं, ऐसा कौन सा विटामिन है जो कि धूप के संपर्क में आने से हमारे शरीर के अंतर्गत जिसका निर्माण होता है। सो, आप सभी को पता है विटामिन डी की अगर हम बात करें, जिसको हम सनशाइन विटामिन के नाम से भी जानते हैं, जिसको सनशाइन विटामिन कहा जाता है क्योंकि धूप की किरणों से हमारी त्वचा के अंतर्गत इसका निर्माण होता है। Vitamin is abundantly found in the chilli. आपको बताना है कि अगर हम मिर्च की बात करें, मिर्च के अंतर्गत कौन सा विटामिन ऐसा है जो कि भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो अगर हम मिर्च की बात करते हैं, मान लीजिए अगर आप हरी मिर्च खा रहे हैं तो ध्यान रखिएगा हरी मिर्च के अंतर्गत भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। विटामिन सी का साइंटिफिक नेम अगर आपसे पूछा जाए, that is ascorbic acid, यानी कि इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम एस्कॉर्बिक अम्ल के नाम से जानते हैं। एस्कॉर्बिक एसिड या फिर एस्कॉर्बिक अम्ल से मतलब क्या है, एस्कॉर्बिक एसिड या फिर एस्कॉर्बिक अम्ल से मतलब है विटामिन सी। जो विटामिन सी है, this is the first discovered vitamin, सबसे पहला खोजा गया विटामिन कौन सा है। सो फर्स्ट डिस्कवर्ड विटामिन कभी भी अगर आपसे पूछा जाए, that was the vitamin C. Vitamin C की अगर बात की जाती है तो जो विटामिन सी है, इस विटामिन को किस नाम से जाना जाता था, तो पहले इस विटामिन को सिट्रस के नाम से जाना जाता था। चलेगा, बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, due to the presence of which of the colour of cow milk is slightly yellow. आपको बताना है कि गाय का जो दूध है वो किसके कारण हल्का पीला होता है। आप सभी ने गाय और भैंस का दूध पिया होगा, तो भैंस का दूध सफेद रंग में होता है और जो गाय का दूध होता है हल्का पीला होता है, और ये किसके कारण होता है, तो ये होता है बीटा कैरोटीन के कारण। बीटा कैरोटीन के साथ साथ इसके अंतर्गत एक विटामिन पाया जाता है जिसका नाम है राइबोफ्लेविन।
और राइबोफ्लेविन कौन सा विटामिन है? It is vitamin B two. So vitamin B two और बीटा कैरोटीन तब ये दोनों एक साथ मिलते हैं, तभी ये गाय के दूध को पीला रंग देते हैं। आप सभी को पता है कि अगर हम विटामिन बी टू की बात करते हैं, इसको येलो विटामिन के नाम से भी जाना जाता है। This is also known as yellow vitamin. इसको हम येलो विटामिन के नाम से भी जानते हैं। Next question, the form of carbohydrate which is synthesized in plants. Plants के अंतर्गत कार्बोहाइड्रेट के किस रूप, कार्बोहाइड्रेट का निर्माण किस रूप में होता है? तो आपको पता है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के माध्यम से जो पादप होते हैं करते क्या है, six molecule of carbon dioxide combine होते हैं with the six molecule of water. और ये किसके निर्माण करते हैं? ये निर्माण करते हैं क्लोरोफिल और सनलाइट की प्रेजेंस में ये कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं। और किस कार्बोहाइड्रेट का? So C six H twelve O six, और यहाँ से six molecule of oxygen release हो जाते हैं। कितने मॉलिक्यूल अगर बात की जाती है, so six molecule of oxygen की अगर हम बात करेंगे यहाँ से रिलीज हो जाएंगे। ठीक है, तो आपका कार्बोहाइड्रेट का किस फॉर्म में? ग्लूकोज के रूप में यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट का निर्माण होता है। और स्टोर किस रूप में होता है? अगर आपसे संग्रह पूछ लिया जाए तो पादपों के अंतर्गत जो कार्बोहाइड्रेट का संग्रह होता है, संग्रह किस रूप में होता है? तो संग्रह हमेशा स्टार्च के रूप में होता है। पादपों के अंतर्गत किसी भी कार्बोहाइड्रेट का संग्रह हमेशा स्टार्च के रूप में होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In which substance molasses is changed into the production of sugar? चीनी के उत्पादन में किस पदार्थ में शीरा परिवर्तित होता है? And this is very important question, ये मैं आप लोगों को थ्योरी क्लासेस में भी करा चुकी हूँ। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप हमें बताएंगे कि ये किस में होता है। This, this is all goes to you. ये क्वेश्चन है आप लोगों के हवाले। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग मूव ऑन करेंगे। What is the main constituent of honey, यानी कि शहद के अंदर कौन सा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है? तो आप सभी को पता है शहद के अंदर पाया जाता है फ्रक्टोज। फ्रक्टोज का formula C six H twelve O six, इसको हम किस नाम से जानते हैं? This is known as the fruit sugar. ये फलों के अंदर साथ साथ किसके अंदर? शहद के अंदर पाई जाती है। और फ्रक्टोज जो है this is the natural sweetest sugar. Fructose को ही हम किस नाम से जानते हैं? This is a natural sweetest sugar, यानी कि प्राकृतिक रूप से सब पाए जाने वाला सबसे मीठा शर्करा, पाए जाने वाली सबसे मीठा या फिर सब पाए जाने वाला सबसे मीठा शर्करा आप कह सकते हो, सबसे।
मीठा कार्बोहाइड्रेट या फिर सबसे मीठा शर्करा की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, समझे। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है due to which carrot is orange in the colour. जो कैरेट होती है, गाजर होती है, गाजर किसके कारण से संतरी रंग की होती है, ऑरेंज कलर की किसके कारण होती है? ये क्वेश्चन भी गया आप लोगों के हवाले। आज के सेशन में दो क्वेश्चन आप लोगों के हवाले अभी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करते हैं, the vitamin most readily destroyed by the heat. आपको बताना है ऐसा कौन सा विटामिन है जो कि बहुत आसानी से ऊष्मा के संपर्क में आता है तो नष्ट हो जाता है। तो दो हीट सेंसिटिव विटामिन होते हैं, विटामिन सी और विटामिन ए। ये दोनों के दोनों ही क्या है, हीट सेंसिटिव है, तो जैसे ऊष्मा के संपर्क में आते हैं तो नष्ट हो जाते हैं। तो मैक्सिमम टाइम अगर एक आपको ऑप्शन में देगा तो सी देगा, और सी के अलावा दूसरा कौन सा होता है, विटामिन ए। ये दोनों ऐसे विटामिन है जो ऊष्मा के संपर्क में आने से नष्ट हो जाते हैं। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which element is a micronutrient for plant. Plant के अंतर्गत माइक्रोन्यूट्रिएंट के तौर पे किसको जाना जाता है? तो माइक्रोन्यूट्रिएंट के तौर पे देखा जाता है बोरोन की अगर हम बात करते हैं। और वहीं अगर आपसे मैक्रोन्यूट्रिएंट पूछ लिया जाए तो जल्दी आप कमेंट सेक्शन में बताने वाले हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट किसे कहा जाता है, तो मैक्रोन्यूट्रिएंट को आप कमेंट सेक्शन में बताने वाले हैं। आज के सेशन के तीन क्वेश्चन आप लोगों के हवाले। Next question, of which are the pulses are best sources, यानी कि जो दालें होती हैं, दालों के अंतर्गत सबसे अधिक मात्रा में क्या पाया जाता है? तो इन सभी के अंदर सबसे अधिक मात्रा में प्रोटीन उपस्थित होता है, प्रोटीन पाया जाता है। These are one of the richest sources of protein. Next question, which nutrient is riboflavin? Riboflavin is vitamin B two. और आपको पता है जो विटामिन बी टू है ये कहाँ पर मिलता है? ये सबसे ज़्यादा आपका काउ मिल्क के अंदर मिलता है, ये दूध के अंदर, ये एग के अंदर आपको मिलता है, ये फिश लिवर के अंदर होगा। फिश लिवर के अंदर होगा कि नहीं, जल्दी बताएँगे। जो राइबोफ्लेविन है ये फिश लिवर के अंतर्गत पाया जाता है कि नहीं पाया जाता? तो फिश लिवर के अंदर आपके कीड़ा पाए जाते हैं, तो बी टू नहीं पाया जाएगा। सिर्फ क्या पाए जाएँगे आपके कीड़ा जो है ये पाए जाते हैं। Next question, the nutrient element to build the body. The nutritious element used to build the broad body. Body को बिल्ड करने के लिए किस न्यूट्रिएंट को इस्तेमाल में लिया जाता है? तो आप सभी को पता है, जितने भी जिम लवर हैं जो आजकल बॉडी बिल्डिंग का बड़ा ही शौक चढ़ा हुआ है, क्योंकि सब कुछ आजकल वायरल की कहानी बन चुका है, तो बॉडी बनाने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं? प्रोटीन का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, किसी भी जिम के बाहर जाके खड़े हो जाना और पूछ लेना कि बेटा इस बॉडी बनाने के पीछे का राज क्या है, तो बोलेगा प्रोटीन है। ठीक है, Which protein is present in the finger nails? ये जो हमारे नाखून हैं इनके अंदर कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो अगर जानवरों के नाखून की बात करी जाए, जानवरों के बालों की बात की जाए, जानवरों के सींग की बात की जाए, जानवरों के खुर की बात की जाए, या फिर पक्षियों के जो पंख होते हैं, अगर हम पंख की बात करें, इन सभी के अंदर कौन सा प्रोटीन होता है? कैराटिन नाम का एक प्रोटीन पाया जाता है। Okay, next question, for which vitamin E is particularly important? Vitamin E की आवश्यकता किसके लिए होती है? तो अगर हम विटामिन ई की बात करते हैं, इसको हम किस किस नाम से जानते हैं? सबसे पहले देखिएगा विटामिन ई का जो साइंटिफिक नेम होता है ये क्या होता है? That is tocopherol. ये होता है टोकोफेरॉल की अगर हम बात करें। अब विटामिन ई को सबसे पहले हम लोग ब्यूटी विटामिन के नाम से जानते हैं। ये सौंदर्य का प्रतीक होता है तो इसको ब्यूटी विटामिन कहा जाता है। इसके अलावा इसी विटामिन को हम क्या कहते हैं? इसको एंटी स्टेरिलिटी विटामिन के नाम से जाना जाता है, यानी कि ये पुरुष के अंतर्गत नपुंसकता रोधक होता है। इसको नपुंसकता रोधक विटामिन के नाम से जाना जाता है। ये नपुंसकता को रोकने का काम करता है रोधक विटामिन की अगर हम बात करते हैं। वहीं तीसरा अगर हम बात करते हैं, इसी को क्या, इसी को ही आपका फर्टिलिटी विटामिन के नाम से जानते हैं। फर्टिलिटी विटामिन भी इसको कहा जाता है। इस बात से मतलब क्या है, प्रजनन विटामिन के नाम से भी हम इसको जानते हैं। प्रजनन विटामिन का नाम भी इसी को दिया जाता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट इसका काम क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन जो इसका है, ये हमारी बॉडी में जो हमारी सेक्सुअल ग्लैंड्स होती हैं, जो हमारी लैंगिक ग्रंथियां होती हैं, उनके फंक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ओवरऑल अगर हम बात करते हैं, it is important for our sexual glands, यानी कि सेक्सुअल ग्लैंड्स को हम क्या कहते हैं, these are known as gonads. और गोनेड्स यानी कि ये हमारी लैंगिक ग्रंथियों के लिए बहुत जरूरी होता है। लैंगिक ग्रंथि जैसे अगर हम किसी पुरुष की बात करते हैं तो पुरुष के अंतर्गत वृषण, और अगर हम महिलाओं की बात करते हैं महिलाओं के अंडाशय यानी कि ओवरीज। टेस्टिस और ओवरीज के लिए विटामिन जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है for the production of sperm and the production of ova, यानी कि स्पर्म और ओवा के शुक्राणु और अंड के निर्माण के लिए। Next question, which protein is derived from the partial digestion of the natural proteins? Natural protein के पार्शियल डाइजेशन से हमें कौन सा सब्सटेंस प्राप्त होता है? कभी भी हम प्रोटीन को डाइजेस्ट करते हैं तो ये किसमें, एमिनो एसिड में ब्रेक होते हैं। आपसे पूछा जाए कितने प्रकार के एमिनो एसिड होते हैं तो 20 प्रकार के होते हैं। ध्यान रखिएगा ऑप्शन में 19 भी मिलेगा और 21 भी मिलेगा, 19 21 दोनों गलत है, सही आंसर होगा आपका 20 प्रकार के होते हैं। हु फर्स्ट यूज्ड प्रोटीन, सबसे पहले प्रोटीन को किसने यूज किया था? इनडायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रोटीन की खोज किसने की थी, तो ध्यान रखिएगा जो प्रोटीन की खोज है that was by the J Berzelius की अगर हम बात करते हैं।
जे ब्रुजलस करके एक साइंटिस्ट है जिन्होंने प्रोटीन की खोज की थी। Next question, what is the chemical name of vitamin E? अगर हम विटामिन ई के केमिकल नेम की बात करते हैं तो अभी थोड़ी देर पहले ही हमने पढ़ा था टोकोफेरॉल की अगर बात की जाती है, tocopherol is the scientific name of vitamin E. Got it? चलिए बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What vitamins are soluble in water? आपको बताना है ऐसे कौन से विटामिन है जो कि जल के अंतर्गत घुलनशील होते हैं। तो वाटर सोल्यूबल विटामिन बी और सी, बी सी के साथ साथ आपका कंप्लीट जो बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप होता है ये सारा का सारा क्या है आपका जल में घुलनशील है। बी कॉम्प्लेक्स के साथ साथ बी और सी दोनों ऐसे विटामिन है जो कि जल के अंतर्गत घुलनशील है। बचे कितने आपके? चार विटामिन, और वो कौन से? कीड़ा। और कीड़ा जो है ये आपके फैट सोल्यूबल है, वसा में घुलनशील है। तो ध्यान रखिएगा फैट सोल्यूबल विटामिन अगर आपसे पूछा जाए, वसा में घुलनशील विटामिन है आपके कीड़ा के ई डी ए। चारों विटामिन आपके वसा में घुलनशील है, ये आप ध्यान रखेंगे। Next question, which vitamin requires cobalt for its activity? तो हम देख चुके हैं विटामिन बी ट्वेल्व, साइनोकोबालामिन की अगर हम बात करते हैं। बढ़ेंगे next question, what is the main source of energy in our food beside carbohydrate? Carbohydrate के बाद हमारे शरीर में सबसे ज्यादा एनर्जी किस स्रोत से प्राप्त होती है? तो ध्यान रखिएगा कार्बोहाइड्रेट के बाद आते हैं फैट्स, यानी कि अगर हम वसा की बात करें, और आपको पता है जो एक वसा का मॉलिक्यूल होता है, एक वसा का मॉलिक्यूल कार्बोहाइड्रेट के एक मॉलिक्यूल के तीन गुना ज्यादा, कार्बोहाइड्रेट के एक मॉलिक्यूल के तीन गुना ज्यादा एनर्जी हमें देता है। यानी कि कहने का मतलब क्या है कि जितनी एनर्जी एक कार्बोहाइड्रेट का मॉलिक्यूल देगा उसकी तीन गुना ज्यादा एनर्जी एक फैट का मॉलिक्यूल हमें देता है, ये ध्यान रखिएगा। Okay, next question, due to deficiency of which vitamin the limb bones of children bent? ऐसा कौन सा विटामिन है जिसके कारण से बच्चों की जो लिम्ब बोन होती है वो बेंट हो जाती है? सो ये कौन सा विटामिन है? That is vitamin, ये कौन सा विटामिन होगा आपका? That will be vitamin D. So इस क्वेश्चन का आंसर क्या है आपका? इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका विटामिन डी की अगर हम बात करते हैं। जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस हम बना लेते हैं, उसके बाद बात करेंगे। तो विटामिन कौन सा है भाई? विटामिन होगा आपका विटामिन डी। विटामिन डी जो होता है हमारी हड्डियों के लिए बहुत जरूरी होता है। इसको हम किस नाम से जानते हैं? Anti rickets vitamin. Anti rickets vitamin का मतलब क्या है? एंटी रिकेट्स विटामिन हम इसको कहते हैं। और इस बात से मतलब क्या है समझते हैं?
इस बात से मतलब क्या है आप समझते हैं? तो बेटा इस बात से सीधा सा मतलब है कि रिकेट्स रोधक ये एक ऐसा विटामिन है जो कि हमारे शरीर के अंतर्गत रिकेट्स नामक यानी कि सूखा रोग से बचाता है। तो ये सूखा रोग रोधक विटामिन के नाम से हम इसको जानते हैं। इसको क्या कहा जाता है? सूखा रोग रोधक विटामिन, रोग रोधक विटामिन के नाम से हम इसको जानते हैं। ये आप ध्यान में रखेंगे। Is it okay? This is very important point. ठीक है, फेज 10 के एग्जाम में इसी बार क्वेश्चन पूछा गया था कि जो सूखा र-, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेट्स होता है, सूखा रोग होता है। Okay, next question, which is the metal vitamin B twelve है? ये बार बार क्वेश्चन पूछ रहा है क्योंकि बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको अभी तक तो याद हो चुका होगा कोबाल्ट, कि कहोगे कि मैम इतना घिस, इतना घिस दो इस क्वेश्चन को, जैसे कहते हैं ना करत करत अभ्यास के जड़मती हो सो जान रसरी आवत जावत है सिल पर पड़त निशान। तो वही इसको घिसते घिसते जाओ, अपने आप माइंड में स्टोर हो जाएगा। The vitamin which helps in the protecting infection in the human body, मनुष्य के शरीर में इन्फेक्शन से कौन सा विटामिन बचाता है? तो ध्यान रखिएगा विटामिन ए। इसको एंटी इन्फेक्शियस विटामिन के नाम से जानते हैं। विटामिन ए आपका सही आंसर होगा, जिसको क्या कहा जाता है? Anti infection vitamin. ये इन्फेक्शन को रोकता है, एंटी इन्फेक्शन विटामिन के नाम से हम इसको जानते हैं। इस बात को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करेंगे। And next question is, which is most important element for growth of a children up to the age of 14? 14 की एज तक सबसे ज्यादा किसी भी बच्चे को किस चीज की आवश्यकता होती है? विकास के लिए प्रोटीन की आवश्यकता होती है। Which vitamin is lost by washing the peeled vegetables? अगर आप सब्जियों को छीलने या फिर काटने के बाद धुलते हैं तो उन सब्जियों में से, फलों में से किस विटामिन की हानि होती है? तो जो जल में घुलनशील होते हैं, वाटर सॉल्यूबल। और वाटर सॉल्यूबल कौन से हैं? जल के अंतर्गत घुलनशील विटामिन कौन से हैं? बी और सी। बी, बी, बी और सी के साथ साथ तीसरा कौन सा होगा आपका, जो कंप्लीट बी कॉम्प्लेक्स विटामिन है, यानी कि overall B complex plus C की अगर हम बात करते हैं, ये दोनों विटामिन वाटर सॉल्यूबल है। जैसे ही हम सब्जी को छीलते हैं, काटते हैं और उनको धुलते हैं तो ये विटामिन पानी में घुलते हैं और सब्जी से बाहर निकल जाते हैं। चलेगा, next question, two richest non sources of edible protein are. सबसे ज्यादा जो एडिबल प्रोटीन है ये माना जाता है या तो सोयाबीन के अंदर होगा, सोयाबीन, या फिर अगर हम बात करते हैं किसके अंदर, ये सोयाबीन के अलावा अगर बात की जाती है नट्स के अंदर माना जाता है, क्रील्स के अंदर भी माना जाता है। हालाँकि यहाँ पर एडिबल प्रोटीन की बात की है तो एडिबल प्रोटीन जो होता है सोयाबीन से ज्यादा किसके अंदर होता है, एल्गी के अंदर होता है। एल्गी यानी कि शैवाल। और आपको पता है शैवाल में एक ऐसा शैवाल होता है जो कि जितने भी एस्ट्रोनॉट्स होते हैं या फिर साइंटिस्ट होते हैं वो सैलेड के तौर पर या फिर अपनी बॉडी को nutrition देने के लिए खाते हैं, एंड that is chlorella. आप जल्दी से मुझे कमेंट में बताएँगे ऐसा कौन सा दूसरा क्लो ऐसा दूसरा कौन सा एल्गी है, शैवाल है जिसका हम सेवन करते हैं सैलड के तौर पर, सलाद के तौर पर जिसको खाया जाता है। दूध को एक दिन का संतुलित आहार नहीं माना जाता क्योंकि ऐसा क्या नहीं है दूध के अंदर ताकि हम इसको कंप्लीट डाइट, बैलेंस डाइट नहीं कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा, एक तो दूध के अंदर आयरन नहीं पाया जाता है और आयरन के साथ साथ दूसरा दूध के अंदर विटामिन सी नहीं होता है। विटामिन सी और आयरन ना होने के कारण दूध को संपूर्ण आहार नहीं माना जाता। Next question, during dehydration what is the substance that usually lost by the body? निर्जलीकरण की अवस्था में हमारे शरीर से ऐसा कौन सा पदार्थ है जिसकी हानि होती है? तो निर्जलीकरण की अवस्था में हमारे शरीर से NaCl यानी कि अगर हम बात करें सोडियम क्लोराइड की हानि होती है। NaCl या फिर अगर हम बात करते हैं सोडियम क्लोराइड की हानि होती है निर्जलीकरण की अवस्था में हमारे शरीर से। और इसके साथ साथ किस किस विटामिन का लॉस हो सकता है? बी सी और अगेन अगर हम बात करें बी कॉम्प्लेक्स, तो ये विटामिन है जिनकी हमारे शरीर से हानि हो सकती है। Next question, which vitamin is mainly found in the green leafy vegetables? आपको बताना है जितने भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स होती हैं उनके अंदर सबसे अधिक मात्रा में मेन सोर्स कौन सा होता है विटामिन का। तो ध्यान रखिएगा जितने भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स होती हैं इनके अंदर सबसे ज्यादा विटामिन ए और विटामिन के पाया जाता है। ए और के इन्हीं के अंदर पाया जाता है सबसे ज्यादा। Next question, which nutrient are reduced in pregnant women? Are reduced in pregnant women. Pregnant women के अंदर कैल्शियम और आयरन की कमी होती है, इसीलिए कैल्शियम और आयरन की टैबलेट्स इनको दी जाती है। Next, how carbohydrate is stored in the body? हमारे शरीर के अंतर्गत कार्बोहाइड्रेट का जो संग्रह होता है वो ग्लाइकोजन के रूप में होता है। ध्यान रखिएगा, अगर आपसे जंतुओं के अंतर्गत पूछ लिया जाए तो जंतुओं के अंतर्गत हमेशा ग्लाइकोजन के रूप में होता है। वहीं अगर आपसे पादपों के अंतर्गत पूछ लिया जाए तो पादपों के अंतर्गत स्टार्च के रूप में होता है। वहीं आपसे कीटों के अंदर पूछ लिया जाए तो कीटों के अंतर्गत किस रूप में होता है? काइटिन के रूप में होता है। तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। चलिए next, due to the loss of which material dehydration in the human body is caused? किसके कारण मनुष्य के शरीर में डिहाइड्रेशन की कंडीशन होती है? अगेन सेम क्वेश्चन है NaCl। ओके, NaCl होगा कि नहीं? तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा NaCl की कमी से डिहाइड्रेशन होगा जिसमें पानी की कमी हो जानी है। Next question, what should person have for healthy heart? मनुष्य को एक स्वस्थ हृदय के लिए क्या करना चाहिए? उसको प्रॉपर नींद लेनी चाहिए, हेल्दी डाइट लेनी चाहिए और साथ साथ फिजिकल एक्सरसाइज करनी चाहिए। ये सारे के सारे काम जो है उसको डेली लाइफ में डेली बेसिस पर करने चाहिए। Next question, beside carbohydrates what is the major source of energy in our food? तो ये हम देख ही चुके होते हैं, फैट है।
Next question, what is known as the vitamin B one? B one का साइंटिफिक नेम क्या है? सो बी वन का जो साइंटिफिक नेम होता है that is thiamine. Next question, which vitamin is produce speedily in our body, यानी कि एक ऐसा विटामिन जो हमारे शरीर के अंतर्गत फास्टेस्ट फॉर्मिंग विटामिन के तौर पे ही जाना जाता है, या फिर फास्टेस्ट प्रोड्यूस्ड विटामिन हम इसको कहते हैं, and that is vitamin D. सबसे ज्यादा तेजी से बनने वाला विटामिन कौन सा है हमारे शरीर के अंदर? विटामिन डी, जो कि हमारे स्किन के अंदर बनता है। इस विटामिन का निर्माण मन-, जंतुओं के स्किन के अंदर और स्किन के अंदर पाए जाने वाला एक पिगमेंट मेलानिन के द्वारा किया जाता है, जो कि सनरेज को एब्जॉर्ब करके हमारे स्किन के अंदर विटामिन डी का निर्माण करता है। Next question, carbohydrate containing aldehyde group is called as. ऐसे कार्बोहाइड्रेट जिनके अंदर एल्डिहाइड ग्रुप होता है, फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर हम बात करते हैं ग्लूकोज, ग्लूकोज के अंदर जो आपका एल्डिहाइड ग्रुप होता है ये एज अ फंक्शनल ग्रुप के तौर पर, तो एल्डिहाइड ग्रुप जिन कार्बोहाइड्रेट के अंदर पाया जाता है उन सभी को हम एल्डोज के नाम से भी जानते हैं। They are also known as aldose, और थ्योरेटिकल क्लास में इनको मैं बहुत बढ़िया तरीके से करा चुकी हूँ। Next question, the most important work of food is. हमारी बॉडी में सबसे ज्यादा जरूरी आवश्यक, क्यों आवश्यक तत्व कौन से होते हैं या फिर भोजन की क्या आवश्यकता है? तो आप सभी को पता है they helps in the growth and development. ये क्या करते हैं? हमारे शरीर के विकास में मदद करते हैं, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। और ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के साथ साथ ये क्या करते हैं? ये हमारे शरीर को रोग प्रतिरोध क्षमता प्रदान करते हैं। ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की अगर हम बात करते हैं, ग्रोथ और डेवलपमेंट के साथ साथ ये हमारे शरीर को और क्या करते हैं? They also provide us the immunity, यानी कि ये हमारे शरीर को रोग प्रतिरोध क्षमता प्रदान करते हैं। रोग प्रतिरोध क्षमता की अगर हम बात करें, is it okay? Next question, vitamin D is required for absorption of. Vitamin D किसके एब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है? तो विटामिन डी हमारे शरीर के अंतर्गत कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है, और कहाँ पर? स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। हमारी जो छोटी आंत है, ये छोटी आंत के अंतर्गत, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंतर्गत कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है। इस पॉइंट को ध्यान में रखिएगा। और यही कैल्शियम हमारे आगे जाकर के हमारी हड्डियों के अंतर्गत कैल्शियम फॉस्फेट के रूप में जाकर के स्टोर हो जाता है। हड्डियों के अंदर, बोन्स के अंदर इसका संग्रह होता है, और ये संग्रह किसके रूप में होता है? सो सी ए थ्री पी ओ फोर का होल ट्वाइस, यानी कि कैल्शियम फॉस्फेट के रूप में इसका संग्रह हो जाता है। Next question, what is the ester of glycerol and fatty acid? What is the ester of glycerol and fatty acid? ठीक है, अगर हम बात करते हैं जो आपका ग्लिसरॉल और फैटी एसिड का ईस्टर है उसको हम किस नाम से जानते हैं और कहाँ पर यूज में लिया जाता है? That is used inside the Making of all the soap, जितने भी साबुन होते हैं सभी के सभी साबुन को बनाने के लिए यूज में लिया जाता है और इसको क्या कहा जाता है? ग्लिसरील एल्डिहाइड के नाम से जाना जाता है। That is known as glyceryl aldehyde. Next question, चलिए, what is formed from glucose and galactose? जब ग्लूकोज और गैलेक्टोज एक साथ कंबाइंड हो जाती हैं तो they are forming the lactose. ये किसका निर्माण करते हैं? ये लैक्टोज का निर्माण करते हैं और जो लैक्टोज होती है this is known as the milk sugar, यानी कि दूध के अंतर्गत पाई जाने वाली ये शर्करा है, जिसका फॉर्मूला अगर आपसे पूछ लिया जाए तो C twelve H twenty two O eleven होता है। Next question, carbohydrates containing ketone group is known as. ऐसे कार्बोहाइड्रेट जिनके अंदर कीटोन ग्रुप होता है, फॉर एग्जाम्पल कीटोन किसके अंदर पाया जाता है? कीटोन पाया जाता है फ्रक्टोज के अंदर। तो भाई जो फ्रक्टोज है या फिर ऐसे कार्बोहाइड्रेट जिनके अंदर कीटोन ग्रुप होता है, इनको हम कीटोज के नाम से जानते हैं, कीटोज कहा जाता है, या फिर इन्हीं को ही हम कीटो हेक्सोज के नाम से जानते हैं। These are also known as ketose hexose. Next question, which vitamin is good for eyes? हमारी आंखों के लिए कौन सा विटामिन बहुत बढ़िया है? तो उन्हीं आंखों की बात हम कर रहे हैं जिन आंखों से आप हमें देख पा रहे हैं। तो अपनी आई साइट को बढ़िया बनाने के लिए, बिल्कुल तंदुरुस्त बनाने के लिए आपको सेवन करना चाहिए विटामिन ए का। विटामिन ए का सबसे बढ़िया स्रोत किसे माना जाता है? आमतौर पर आप कैरेट खा सकते हैं, यानी कि आप गाजर खा सकते हैं। गाजर के अलावा ये किसमें पाया जाता है? ब्राउन राइस की अगर हम बात करें, ब्राउन राइस के अलावा आपको पता है गोल्डन राइस के अंदर ये पाया जाता है। आप गोल्डन राइस का सेवन कर सकते हैं। राइस ब्रेन के अंदर चावल की जो भूसी होती है उसके अंतर्गत इसकी खोज की गई थी। चावल के भूसी के अंतर्गत इस विटामिन को खोजा गया था। Next question, what element is found abundantly in spinach? Spinach के अंदर ऐसा कौन सा विटामिन है जो कि भरपूर मात्रा में पाया जाता है? हम पालक की बात कर रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा पालक के अंतर्गत सबसे अधिक मात्रा में विटामिन डी पाया जाता है। सबसे अधिक मात्रा में विटामिन डी होता है, है कि नहीं? कौन सा विटामिन होता है जल्दी बताइए। तो पालक के अंतर्गत सबसे अधिक मात्रा में आपका कौन सा विटामिन पाया जाएगा? That will be vitamin A. Vitamin A के अलावा ई, ई के अलावा डी भी कुछ हद तक पाया जाता है। ये एक एक्सेप्शनल पार्ट आपके लिए है। Next question, due to deficiency of which vitamin bleeding of gums and loosening of teeth is cause? किसकी कमी से होता है, यानी कि सिम्टम है किसका? स्कर्वी का। और स्कर्वी किसके कारण हमारे शरीर के अंदर होती है? आप सभी को पता है विटामिन सी की कमी के कारण स्कर्वी नामक रोग हमारे शरीर के अंतर्गत होता है। Which vitamin helps in the healthy functioning of eyes? आंखों के बढ़िया फंक्शन के लिए अगेन विटामिन ए की हमें जरूरत है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
The abundant quantity of which should be in the food or fulfillment of deficiency of vitamin D. Vitamin D के लिए आपको सबसे ज़्यादा क्या खाना चाहिए? आपको फिश लिवर ऑयल लेना चाहिए, स्पेशली कोड ऑयल की अगर हम बात करते हैं, कोड लिवर ऑयल। आपको एग लेना चाहिए, आपको मिल्क लेना चाहिए, आपको मीट लेना चाहिए, मांस लेना चाहिए, या फिर आप और क्या खा सकते हैं यहाँ पर, और आप यहाँ पर जो सी फूड होते हैं, सी फूड आप यहाँ पर सी फूड का आप सेवन कर सकते हैं। Next question, which it is which acid is present in vitamin C? तो विटामिन सी के अंदर भरपूर मात्रा में एस्कॉर्बिक एसिड होता है and ascorbic acid is the scientific name of vitamin C. Next question, a good source of vitamin for a fresh vegetable, यानी कि अगर आप फ्रेश वेजिटेबल खा रहे हैं सबसे अच्छा सोर्स आपको क्या मिलेगा? तो वेजिटेबल्स के अंदर विटामिन ई मिलता है, सारे के सारे ही विटामिन मिलते हैं, जितनी सब्जियां होती हैं इनके अंदर सारे ही आपको मिलेंगे A B C D E K. अगर आप डी को छोड़ दो, डी को छोड़ दीजिए क्योंकि डी एक्सेप्शनल है, एक आध ही सब्जी में मिलता है, सभी में नहीं मिलता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा ए बी सी ई के, ये सारे के सारे विटामिन भरपूर मात्राओं में सब्जियों के अंतर्गत मिलते हैं। Is it okay? तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके हर एक एग्जाम में बहुत यूजफुल रहेंगे। आप इस क्लास को अगेन एंड अगेन स्पीड बढ़ाकर भी देख सकते हैं। हर एक क्वेश्चन आपकी क्लास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, एक एक क्वेश्चन को आप प्रैक्टिस करिएगा। सो, सबसे पहले जितने भी स्टूडेंट्स आज हमारे साथ फर्स्ट टाइम कनेक्ट हुए हैं, आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो आज हमारे साथ फर्स्ट टाइम कनेक्ट हुए हैं। तो जो लोग फर्स्ट टाइम आज कनेक्ट हुए हैं, सो सबसे पहले तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, इसकी जो पीडीएफ है वो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। इसी के साथ साथ अगर आप थ्योरेटिकल बिल्कुल बेसिक से पढ़ना चाहते हैं, सो rg vikramjeet एप्लीकेशन को आज ही डाउनलोड करेंगे और डाउनलोड करने के साथ साथ वहाँ पर सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर से बैच शुरू हुआ है, कॉम्बो बैच, आप उस बैच को जाकर के परचेज कर सकते हैं। और जितने भी न्यू स्टूडेंट्स आज फर्स्ट टाइम कनेक्ट हुए हैं, सो कितने इफेक्टिव क्लास आपके लिए रही है। और मैंने आज के सेशन में आप लोगों से तीन क्वेश्चन पूछे हैं और उन तीनों क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताने वाले हैं। वीडियो को बहुत अच्छे से देखिएगा और शेयर करिएगा हर एक स्टूडेंट तक जिनके लिए भी ये यूजफुल है। चलेगा, bye bye, thank you so much, जय हिंद, जय भारत।